आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मसालेदार अर्वी तो इसकी लिए एक किलो अर्वियों को ले लिया है उन्हें अच्छी तरा से दो लिया है और इसको हमें बॉइल करना है तो अर्वियों को गोकर में डाल देंगे बॉइल करेंगे दो सीठी ले लेंगे जब तक अब भी बॉइल होती है तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं तो तीन चमच धनिया पाउडर ले लेंगे एक चमच भरकर नमक लेंगे एक चमच मिर्च पाउडर आदा चमच कुपी लाल मिर्च दो चमच हल्दी पाउडर आदा चमच गरम मसाला दो चमच आमचूर पाउडर आदा चमच सौट पाउडर और चौकने के लिए एक चमच अजवाइम और थोड़ी हींग और एक पाउच मैजिक मसाला तो यह गुबल चुकी है हमें इतना ही रखना था बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती तो यह घुल जाती है साब होती रहनी चाहिए तो अब इनको चिंग लेंगे यह को चील कर इसके गोलगोल पीस काट लिये है अब एक कड़ाई में आदा पाउल तील डाल दिया है और यह से गरम होने दीते हैं मसाले पाउडरों को मिक्स करेंगे सारी मसालों को मिला देंगे अच्छी तरह से मैगी मसाला भी अर्वियों में डाल देंगे तेल भी गरम हो चुका है इस मैसे दुआ निकलने लगा है लेकिन इस पॉइंट पर हम चूला बंद कर देंगे अगर इतने तेज तेल में हमने मसाले डाल दिये तो वो जल जाएंगे इसलिए इसे थोड़ा ठंडा होना देंगे कटी भी थोड़ी धनिया पत्ती भी डालेंगे अब हो चुका है पूरी तरह से नहीं करना थोड़ा थोड़ा ही ठंडा करना है अब इसमें हम अजवायन और हीम डाल देंगे इनको चटकना देंगे अब ही हमने चूला नहीं जलाया है अब इसमें ही हम मसाले भी अट कर देंगे ताकि फोड़ा सा उनका कच्छा पन निकल जाए ड्राई मसालो को हम तेज तेर में डालते तो यह जल जाते और टेस्ट को फराब कर देते अब यह हो चुके हैं मसाला भी नूला हमने चालू कर दिया है अब इसमें आर्वियों को एट कर देंगे और मिक्स करेंगे पूरी पराथे रोटी सभी के साथ अच्छी लगती आई है और इसे पांच गिनट तक भूल लेंगे तो इसे चला चला कर भूलती रहेंगे अब यह मसाला भी तैयार है आप इसे हम डिशाउट कर लेंगे यह मसाला भी देखिए एक एक पीस अलग अलग है खिला खिला पीस पना है गोटी नहीं है हमारी अर्भी तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू